नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube चैनल जीवन जीने की कला में। कैसे हैं आप सभी? I think स्वस्थ होंगे। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये वीडियो आपके लिए बहुत खास है क्योंकि चेहरे की स्किन को हम सभी चाहते हैं कि हमारी स्किन बहुत खूबसूरत दिखे। इसके लिए तरह तरह के केमिकल्स और प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल भी करते हैं, पर हमें वो रिजल्ट नहीं मिलता है जो हम चाहते हैं। लेकिन पहले से ही कुछ एक ऐसी आयुर्वेदिक औषधियाँ हैं जिनके इस्तेमाल को बस हम समझ लें। आप सभी जानते हैं इनको हम जिन्हें बताने जा रहे हैं, लेकिन इनके इस्तेमाल के तरीके को अगर आप जान लेंगे और सही तरीके से इस्तेमाल करेंगे तो आप हर मौसम में अपने स्किन को बहुत ही बेहतर रख सकते हैं, अपनी स्किन के कलर को निखार सकते हैं, यानी कि रंग को गोरा कर सकते हैं अपेक्षाकृत, क्योंकि साइन आएगा इससे आपके फेस पर। और जब चमकता हुआ चेहरा होता है तो कोई भी कलर का व्यक्ति हो वो अच्छा लगता है, खूबसूरत लगता है। तो बाहर के केमिकल्स वाले प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करने से कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है, क्योंकि कई बार उससे एलर्जी भी हो जाती है, पैसे भी ज़्यादा खर्च होते हैं, आपको जाकर के लाना होता है, समय भी लगता है ज़्यादा। तो इससे बेहतर है कि आपके घर में किचन में मौजूद कुछ ऐसी औषधियाँ हैं जिनका प्रयोग कर लें तो आपकी स्किन बहुत खूबसूरत हो जाएगी। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं कच्चे दूध और हल्दी की। जी हाँ, क्या करना है आपको, कच्चे दूध में मौजूद फैट और लैक्टिक एसिड आपके चेहरे से गंदगी को हटा देगा और इससे स्किन के रोम छिद्र खुल जाएंगे। इसीलिए अगर आपके चेहरे पर कोई भी परेशानी होती है तो आप कच्चे दूध का बेधड़क इस्तेमाल कर लीजिए, आपकी स्किन इससे बेहतर रहेगी। इसके अलावा जो हल्दी इसमें मिला करके आप स्किन पर लगाएंगे तो क्या फ़ायदा होगा, हल्दी में एंटीसेप्टिक, एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं। तो हल्दी के साथ दूध मिला करके इसे फेस पैक तैयार कर लीजिए। स्किन को धो लीजिए अच्छे से, यानी कि फेस को अच्छे से पहले एक बार धो लीजिए, तौलिए से डैप डैप करके सुखा लीजिए। इसके बाद इसे लगा करके छोड़ दीजिए। इसको लगाने से चेहरे के दाग धब्बे, झुर्रियां, इसके साथ साथ पिंपल्स की समस्या है तो वो जड़ से समाप्त हो जाती है। हल्दी में हमने बताया क्या गुण पाए जाते हैं, इसलिए आपको किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन नहीं होने देगी और चेहरे की चमक को बना करके रखेगा दूध। तो ये प्रयोग बहुत अच्छा है, इसको आप अपना सकते हैं। इसके अलावा नारियल तेल, ये आपकी पूरी बॉडी के लिए बहुत अच्छा है, पूरी सर्दियों में भी और गर्मी में आप कम इस्तेमाल करें तो भी चलता है, क्योंकि बॉडी से आपको पानी निकलता रहता है। उस समय पर पानी ज़्यादा पीना बहुत बेहतर होता है। सर्दियों में भी आप गुनगुने पानी का सेवन करें तो स्किन पर चमक बनी रहती है, चेहरे पर लाइट रहती है। नारियल तेल सिर्फ बालों के लिए अच्छा नहीं होता है, ये आप सभी जान लीजिए। बालों के लिए तो बहुत अच्छा है ही, लेकिन इसके साथ साथ हमारी स्किन के लिए अच्छा है, क्योंकि एंटीसेप्टिक गुणों से ये भरपूर होता है। ड्राई स्किन की प्रॉब्लम को दूर करने में मदद करता है और हवा ऐसी चलती है सर्दियों में जिसकी वजह से हमारी स्किन फटने लगती है और वो रूखी हो जाती है, तो ये नमी बनाए रखने के लिए बहुत ही मददगार औषधि है। इसलिए नारियल ऑयल आप पूरी बॉडी पर लगाइए, खास करके सर्दियों में त्वचा फटने और रैशेज होने की समस्या इससे जड़ से समाप्त हो जाएगी। सर्दियों में इसका आप लाभ उठा सकते हैं। इसके अलावा नीम का प्रयोग करें। जी हाँ, नीम में anti inflammatory, antibacterial, antiviral और एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं, तो आप नीम का इस्तेमाल कर सकते हैं चेहरे पर चाहें तो। और अगर आप नहीं करना चाहते हैं डायरेक्ट इसका इस्तेमाल, तो आप नीम की पत्तियां लीजिए, 10 से 15 मिनट तक उसको पानी में उबालिए अच्छे से। इसके बाद उस पानी से आप फेस वॉश कर लीजिए। इससे आपके फेस से फंगल वगैरह की समस्या नहीं होगी बिल्कुल भी और आपकी स्किन बिल्कुल ही स्वच्छ रहेगी, स्वस्थ रहेगी। आप चाहें तो इससे स्नान कर सकते हैं, पूरी बॉडी के लिए बहुत अच्छा है। खास करके सर्दियों में ज़रूर इसका प्रयोग कर लें, सप्ताह में एक दिन भी तो आपके लिए अच्छा रहेगा, आपकी स्किन बहुत ही अच्छी रहेगी और रोग रहित रहेगी। इसके अलावा चंदन, जी हाँ, चंदन को चेहरे की हर एक एलर्जी के लिए रामबाण औषधि के रूप में जाना जाता है। ऐसे में चंदन का इस्तेमाल करने से आपका चेहरा बेदाग हो जाता है। आपको गर्मियों में चंदन का इस्तेमाल ज़्यादा करना चाहिए वैसे तो, क्योंकि गर्मी में ज़्यादा लाभकारी होता है ये। तो इस प्रकार से आप अपनी स्किन की केयर करें और स्वस्थ रहें। लेकिन सबसे बड़ा जो इसमें मूल मंत्र है वो यही है कि पानी की पर्याप्त मात्रा जरूर लें। सर्दियों में गर्म पानी का सेवन करें और गर्मी के मौसम में नॉर्मल पानी का सेवन करें। ठंडे पानी को न पिएं। ठंडा पीना भी है तो घड़े का पिएं, ना कि फ्रिज का पानी। बस अगर इतना सा ध्यान रखेंगे आपके चेहरे पर ताउम्र यानी कि पूरे जीवन एक अलग ही चमक बनी रहेगी। यह आज की वीडियो रही। ऐसी ही नई वीडियो के लिए चैनल को SUBSCRIBE करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। लाइक कीजिए, वीडियो पसंद आया तो शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जिनको इसकी ज़रूरत है और कमेंट कीजिए आपके मन में कोई सेहत संबंधी सवाल है तो हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आप सभी के लिए वीडियो जरूर बनाएंगे। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। विदा लेते हैं आज के इस एपिसोड से। जुड़ेंगे नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।